सारधानी बिलासपुर के विकास के लिए रोटरी क्लब सामनी आया है रोटरी क्लब लगतार जनहित के कारिकर प्रदेश की तरक्की में एक महत्वूर रोल अदा कर रही है रोटरी क्लब की कोशिश है कि बिलासपुर जिले के विकास को आगे बढ़ाया जाए और इसे एक वर्ड क्लास सिटी बनाया जाए लिहाजा यहाँ स्कूल कॉलेज खोलने इंडस्ट्री स्थापित करने के साथ ही बिलासपुर को दूसरे राज्यों से जोडने के लिए यहाँ के एरपोर्ट के दस्तार के लिए रोटरी क्लब लगातार प्रयासरत है रोटरी क्लब और नगर निगम की कोशिशों से यहाँ जनहित के कई कारी किये जा रहे हैं जश्टिस तंखा मिमोरियल स्कूल में रोटरी क्लब के गोल्डन जुबली इंस्टॉलेशन सेरिमनी का भव्य आयोजन हुआ रोटरी मार्क औकसी पत का उद्खाटन किया गया जो बिलासपूर के लिए एक बड़ी सोगात है कारी क्रम में रोटरी क्लब के अंतराश्ट्री अध्यक्ष शेकर मेहता, राजसभासांसर, विवेक तनखा के साथ आई टीवी नेटर के पाउंडर कार्थिके शर्मा भी मोजुद्रे रोटरी क्लब के अंतराश्ट्री अध्यक्ष शेकर मेहता और सांसर विवेक तनखा ने कहा कि आने वाले दिनों में 36 गण में भी स्वास्थ सिख्षा और साक्षर्था जैसी बुनियादी जरूरतों पार मिलजूल कर काम करेंगे जरूर अभी स्कूल का आप लोग चाहते हैं कि जरूरत है जरूर करेंगे इसे और स्कूल ऐसी खुलेंगी भी और मैं जो तरादिजी है उनको फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि बिलासपूर के तरफ ध्यान दें क्योंकि बिलासपूर को जरूवत है बिलासपूर के साथ नाइंसाफी हुई है मैं तो आसनी 200 साथ से कह रहा हूँ कि आप आप को कैपिल नी बनाए गया है आपके साथ हुआ है जो जबल्पूर के साथ हूँ और हम उसी दिशां में है जैसे आप से इसलिए मापके साथ और जादा खड़ा हूँ जो मैं चाहता हूँ कि आप आप लोग का प्रोग्रेस हो यहाँ पर लोग आएं इंडस्ट्री आए संसकार राजधानी में विकास की बयार बहाने और वहाँ वर्ट क्लास के स्कूल और कॉलेज खोलने के साथ ही वहाँ उद्योग स्थापित हो जिसके लिए रोटरी क्लब लगातार प्रयासरत है आपको बतादे रोटरी क्लब की लिए लोगों को यहाँ पर ऑक्सिजन प्लांट दिया गया है रोटरी क्लब की तहत ये प्लांट दिया गया है और इसमें राजसभासान साथ विवेक थनका भी इस कारिक्रम में मौजूद रहे गोल्डन जूबले इंस्टलेशन सेर्मनी का भव्य आयोजन किया गया जिसमें आई टीवी नेटवर्क बिलासपूर के विकास के लिए रोटरी क्लब लगातार लोगों की मदद कर रहा और ऐसे में इंस्टलेशन सेर्मनी का आयोजन हुआ जिसमें झाल